भक्ती मैं भजन सुनने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल भक्ती भजन सागर नई वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ओम नमो भगवते वासुदेवाई बुल्य श्री हरी विश्नु भगवान के लेहूँ भक्तों जब जब धर्ती पर पाप और पापियों का उत्पात बढ़ता है तब तब भगवान श्री हरी विश्नु भिन भिन रूपों में अवतार धर्के धर्ती पर अवतरित होते हैं और पाप और पापियों का विनाश करते हैं आईए आज मैं आपको भगवान श्री हरी विश्नु द्वारा समय समय पर धारण किये गए दस अवतारों की संगीत मैं कथा सुनाने जा रहां तो एक बार फिर सच्ची श्रधा से मेरे साथ बूली पुले श्रीहरी भगवान विश्नु नारायन के जब जब धर्ती पे पाप बड़े हो जब जब धर्ती पे पाप बड़े प्रभु लेते हैं अवतार ले अवतार प्रभु करते हैं धर्ती का उधार जै नारायन हरी जै जै नारायन हरी भक्त जनू श्री हरी नारायन के दस अवतारों की गथा इस प्रकार से श्री हरी विश्णू ने प्रथम अवतार मत सी रूप में धारन किया था भत्तू उन्होंने यह अवतार धर्ती को प्रलय से बचाने हे तू धारन किया था प्रलय के समय उन्होंने राजा सत्यवरत को आदेश दिया कि वो एक नौका पर सब्तरिशियों बीजों वेदों पुराणों उपनिशदों और प्राणियों के सूक्ष्म चरीर को लेकर बीच जल में आ जाये वो मत से बन कर आएंगे और नौका सहित उन सब को बचा कर ले जा दूसरे अवतार में श्रीहरी ने कूर्म अर्थात कच्छुए का रूप भरण किया सागर मंधन के समय मंदराचल परवत को मतनी और वासुगी को नेती तो बनाया था परन्तु मंदराचल का आधार क्या बने यह प्रश्न सन्मुक्था तभी श्रीहरी भगवान ने कच्छ दूसरे का रूप धर मंदराचल परवत को अपनी पीठ पर धराया और सागर मंधन संपूर्ण हो सका मज्यवतार धरा विश्नों ने धर की प्रलै से बचाए राजा सच्ति व्रत सब्त रिशी और वीज और वेद बचाए कूर्म रूप में मंदराचल को अपनी पीठ धराया सागर मंधन कूर्म रूप में हरी संपूर्ण कराया श्रिष्टी के कल्यान की खाति हो कि श्रिष्टी के कल्यान की खातिर धरेत ये अवतार सारी स्रिष्टी मना रही है श्री हरी का आभार जै जै नारायन हरी बोलो नारायन हरी जे नारा यणवरी जे जे नारा यणवरी श्री हरी ने तीजा अवदार वरह रूप में धारण किया था भक्तों जब दैद जहिरन्याक्ष प्रित्वी का अपहरण कर उसे पाताल में ले गया तब ब्रह्माजी की नासिका से श्री हरी का वरह अवदार प्रकट गुआ जिसने अपने विशाल नत्वूनों से सूंकर धर्पी मा का पता लगाया और पाताल जाकर धिरन्याक्ष दैद्वी का अंतिकर प्रित्वी को मुक्त कराया बोलिये वरह अवदार की चतुर्थ अवदार ने श्री हरी ने नर्सिंग का रूप धारण किया भक्तों जैत्य हिरन्याकष चप ने ब्रह्मा जी द्वारा मिले वर्दान के कारण सारी प्रित्वी पर बात मचाया परंतु उसी का पुत्र पहलाद उसका परमशत्रू बना उसी प्रहलाद को बचाने खातिर और हिरनाकष्चप का अंत करने प्रभु ने नर्सिंग अवदार आरण किया तो बोलिये नर्सिंग अवदार की बरह रूप में हिरन्यास्च को श्री हरी मार गिराए दातों मध्य में पित्वी उठाई उसे बचा कर लाए चोथा रूप नर्सिंग का तो भगवन ने था धारा बगत प्रहलाद बचाया भगतों धिरनाकष्चप मारा गोद बिठाया प्रहलाद को प्रहलाद को दीना अपना प्यार प्रहलाद ने अस्तुतिकाई भगतों बारंबार जै जै नारायन हरी बोलो नारायन हरी जै नारायन हरी सारी स्रिष्टी नापली और तीजा पक उसके शीज पर धर उसे पाताल पहुंचा कर उसका उधार कर दिया छटे अवतार में श्री हरी ने परशुराम का रूप धरन किया और ब्रहम्मन होकर भी भगवान शिव द्वारा प्रत्दत फरसा हाथ में उठाकर पाप और पाप अबियों का प्रत्वी से तीन तीन बार विनाश किया पुलिय श्री हरी के अवतारों की पंचम रूप में वामन बन कर श्री हरी विश्नु आए बली के सिर पर पाओं धरा और भव से पार लगाए छटे रूप में परशुराम बन हाथ में फरसा उठाए सहस्त्र बाहु भुजा उखाडी पापी मार गिराए तीनों लोकों ने है काई हरी कि जै जै का विश्नु अवतारों को कर लो नमन तो सो सो बाब जय जय नारायन हरी बोलो नारायन घरी जय नारायन घरी जय झय नारायन घरी श्री हरी ने अपना सप्तम अवतार मर्यादा पुरुशोत्तम श्री राम के रूप में लिया था भगतू और मानव जीवन को कैसे जिया जाए इन मूल्यों को सिखाते हुए पापी रावन का अंतकर समस्त प्रिट्वी पर राम राज्य स्थापित्या था अस्टम अवतार में श्री हरी ने अपना संपून अवतार यानि भगवान प्रिश्न अवतार लिया कभी बंसी बजाते माखंचोर कहाते लीला दिखाते कंसका वदग्या और अरजुन को विराट रूप में गीता ज्यान देकर महा भारत के महानायक बने तो बोलिए भगवान श्री राम और भगवान श्री कृष्न की जेहु सब्तम रूप राम का धारा रावन को थे मारे राम राज इस्था पित कीना गूंज रहे जैकारे पस्तम रूप में श्री कृष्न का रूप प्रभू जी धारे पापि कंस को मार प्रभू ने सब के कस्ट विडारे गीता ज्यान दिया स्रिष्टी को सबने माना भार सबसे पूरण है श्री हरी का कृष्न का अवतार जै जै नारायन हरी श्रीमन नारायन हरी जै नारायन हरी जै जै नारायन हरी नवम रूप पे श्री हरी ने अहिंसा का संपून रूप धरते हुए भगवान बुद्ध का रूप बना अवतारन लिया और श्रिष्टी को अहिंसा परमधर्म है इस बात का संदेश दिया दशम रूप वे श्री हरी इस घंगोर कल्यूग में भक्तों कल की भगवान आएंगे और नीले घोडे पर बैठकर इस कल्यूग के समस्त पाप ताप और संतापों का नाशकर पृत्वी और प्राणियों की रक्षा करेंगे तो एक बार फिर मेरे साथ बोलिए बोलिए भगवान श्री हरी नाराण विश्नू की नवम रूप श्री बुद्ध का धारा अहिंसा पाठ पढ़ाएं है अहिंसा परमधरम ये सब को बात बताएं दशम रूप में कल की बनकर रभू जितों आएंगे इसकल युग के पाप ताप सब मिटा के वो जाएंगे चंदन तिलकन महिमा गाई भगतों बारंबार भगतों का कल्यान करेंगे श्री बिश्नू अवतार श्रीमन नारायन हरी जै जै नारायन हरी जै नारायन हरी जै जै नारायन हरी